जय माता की दोस्तों, कैसे हो आप सब? दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी भक्तों को बताने वाली हूँ, ये आठ संकेत बताते हैं आपके शरीर में माता काली के साथ भैरव की सवारी आने वाली है। जी हाँ भक्तों, देखिए ऐसा नहीं होता कि जो काली माँ की पूजा करता है तो उसके साथ भैरव बाबा की शक्ति नहीं चलती। अधिकतर करके होता ऐसा है कि जब हम काली माँ की पूजा करते हैं तो हमारे घर में काली माँ आती है और काली माँ के साथ बाबा भैरव भी आते हैं, क्योंकि ये शक्ति ऐसी है कि काली माँ को पूजोगे तो भैरव बाबा आएंगे ही आएंगे, और भैरव बाबा को पूजोगे तो काली माँ आएगी ही आएगी। ये दोनों शक्तियाँ एक साथ रहती हैं। और जैसे कि आप सभी भक्तों को पता है, काली माता के बेटे हैं भैरव बाबा, तो ये अंग संग माता के रहते हैं। तो इसीलिए जब काली माता आपके घर में आती है और आपके शरीर में सवारी आने वाली होती है माँ काली की, तब ही आपके शरीर में भैरव की सवारी भी आती है और एक झलक दिखाती है। अब जो मैं वीडियो में आठ संकेत बताने जा रही हूँ, ये संकेत आपको पहले दिखाई देंगे जब आपके शरीर में माता काली के साथ भैरव की सवारी आने वाली होगी, तब ही आपको ये संकेत दिखाए जाएंगे। तो मैं आपको जो आठ संकेत बता रही हूँ, इनमें से अगर आपको कोई भी संकेत कभी भी दिखाई देता है तो आप इस वीडियो से ये समझ पाएंगे कि आपके शरीर में काली माता की और साथ में भैरव बाबा की सवारी आने वाली है। तो चलिए भक्तों, मैं आप लोगों को इस वीडियो में पूरी जानकारी के साथ बताऊंगी। बताने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहती हूँ। अगर आप लोग Mahakali Bhagat Gyan यूट्यूब चैनल पे नए आए हो तो चैनल को जल्दी से subscribe to like share comment ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लेना, ताकि हमारी जो भी न्यू वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी भक्तों के पास पहुँचे। जब काली माता आपके शरीर में आने वाली होती है तो काली माँ के साथ भैरव बाबा भी आते हैं और ये दोनों ही सवारी तब आती है जब आपको ये संकेत दिखते हैं। अब इनमें से कोई भी संकेत आपको अपने अंदर दिखाई दे रहा है तो आपको इस वीडियो से मदद मिल जाएगी। और मैं सभी भक्तों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगी, इस वीडियो को काली माँ के और भैरव बाबा के सभी भक्तों तक शेयर करना, ताकि सभी भक्तों को इन संकेतों का अर्थ पता चल पाए और ये पता चल पाए कि ये जो संकेत उन्हें दिखाई दे रहे हैं इसलिए दिखाई दे रहे हैं क्योंकि उनके शरीर में काली माता की और साथ में भैरव बाबा की सवारी आने वाली है। जैसे मैं आपकी मदद कर रही हूँ वीडियो में बता के, वैसे ही आपको आगे लोगों की मदद करनी है। तो ध्यान से सुनिए, बारीकी से समझिए। पहला संकेत, जब शरीर में काली माता भैरव की सवारी आने वाली होती है, अचानक से आप लोगों के हाथ में दर्द होने लगता है। ये जो हमारी कोनी है ना, कोनी के बिल्कुल गोल धारे में ऐसे होती है, लुप लुप सी कड़क कड़क सी आवाज़ आती है। तो ये अचानक से आपके साथ होगा, ना आपके कोई चोट लगेगी, ना आपके एक्सीडेंट होगा, ना आप गिरेंगे कहीं। अचानक से आपके कोड मतलब हाथ की तरफ यहाँ पे दर्द देखने को मिलेगा, जहाँ पर हमारी कोनी होती है। तो समझ लीजिए आपके शरीर में सवारी प्रवेश कर रही है, काली माँ की सवारी है, साथ में भैरव की भी है। दूसरा संकेत आपको ये देखने को मिलेगा, अचानक से आपके बैक साइड में दर्द होना, यानी कि पीछे कमर की तरफ आपको दर्द देखने को मिलना। ये दर्द बताता है कि आप कहीं भी गिरे नहीं हो, ना आपका कुछ हुआ है, लेकिन अचानक से आपके पीछे दर्द हुआ है। तो ये संकेत है देवी देवताओं के। जब देवी माँ काली शरीर में आने वाली होगी भैरव बाबा के साथ, तो इस तरह के संकेत आपके शरीर में होने लगेंगे। तीसरा संकेत, आपके अचानक से कंधों में दर्द होना। ये संकेत बताता है कि काली माता की और साथ में भैरव बाबा की सवारी आपके शरीर में आने वाली है, तभी आप लोगों के कंधों में दर्द होने लगेगा। और कंधों के दर्द के साथ साथ ये आपके साथ कभी-कभी होगा, ऐसा नहीं कि रोज़ होगा। कभी-कभी आप नोट कीजिएगा, आपके शरीर के इन अंगों में दर्द रहता है जब काली माता की और भैरव बाबा की सवारी आने वाली होती है। चौथा संकेत आपको ये देखने को मिलेगा, अचानक से आपकी हथेली, जो हाथ होता है हमारा, हथेली तक यहाँ पे हाथ की नस में लुप लुप होना या फिर अचानक से दर्द होना, तो ये संकेत बताता है कि देवी देवता के संकेत हैं। आप देखिए कहीं भी गिरे नहीं हो, ना आपको कोई चोट लगी है, लेकिन अचानक से आपके शरीर के अंगों में दर्द होना, ये संकेत बताते हैं कि काली माता की और भैरव बाबा की सवारी शरीर में आने वाली है। पांचवा संकेत, अचानक से आपके सर में लुप लुप होना, लुप लुप के साथ सर में बहुत तेज़ी से दर्द होना, क्योंकि जब दो शक्तियाँ आपके शरीर में प्रवेश करती है ना, तो ये आपको इसी तरह के संकेत दिखाना शुरू कर देती है। ये पहले ही आपको बता देती है कि ये शरीर में आने वाली है, इसलिए आपको ये संकेत दिखाए जाते हैं। छठवां संकेत, जब आपके शरीर में भैरव की सवारी और काली माँ की सवारी आने वाली होगी, अचानक से आप लोगों के पैर जो है वो सुन पड़ने लग जाएंगे। सुन मतलब जैसे कि आप बैठे हो, खड़े हो, लेटे हो, कुछ भी, अचानक से आपके पैरों में चींटियाँ सी काटेगी और सुन सुन सापन महसूस होगा। तो ये संकेत बताता है कि देवी देवता की सवारी आने वाली है, वो भी कलयुग के जो जागृत देवी देवता उनकी सवारी आने वाली है। सातवां संकेत आपको ये देखने को मिलेगा, अचानक से आप लोगों के पेट में दर्द होना या उल्टी का मन होना, ये संकेत बताता है कि देवी देवता की सवारी शरीर में आने वाली है। जब देवी देवता की सवारी शरीर में आने वाली होती है तो इसी तरह के संकेत हर एक व्यक्ति को दिखाए जाते हैं जिनके शरीर में सवारी आने वाली होती है। आठवां संकेत अचानक से आपको ये देखने को मिलेगा।
जैसे मान लीजिए आप लेटे हैं, बैठे हैं, कुछ भी कर रहे हैं पूजा पाठ, अचानक से आंखों में से पानी निकलना शुरू होगा तेज़ी से और दोनों ही आंखों में से निकलेगा पानी, बिना रोए ही आंखों में से पानी निकलना और आंखें लाल पड़ना, ये संकेत बताता है कि तुम्हारे शरीर में देवी माँ काली बैठी है और साथ में भैरव की शक्ति बैठी है। जब ये दो शक्ति किसी भी भक्त के शरीर में बैठती है तो उसके अंगों में यही चीज़ें होने लगती हैं। और ये जितनी भी चीज़ें मैंने बताई हैं, अगर आपके साथ हो रही है तो आप नीचे कमेंट में ज़रूर बताना। अगर अभी नहीं हो रही है, आगे आने वाले समय में कभी भी होती है तो आपको इस वीडियो से पूरी मदद मिल जाएगी और आपको आपके संकेतों का अर्थ भी पता चल जाएगा, आपको दर दर भटकने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अब हम आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माँ काली, हर हर महादेव, माता काली, बाबा भोलेनाथ आपकी मनोकामना पूरी करें, खुश रहें आप और आपका परिवार।